Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि थंबनेल में आपको देख करके समझ आ गया होगा कि आखिर हम इस वीडियो में किस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस hose pipe के बारे में हम बात करने वाले हैं कि आखिर सेंट्रीफ्यूगल पंप्स में इस टाइप के होस पाइप्स का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, इसका क्या काम होता है और इसको यहाँ पर क्यों लगाया जाता है, इसको हम इस वीडियो में जानने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस YouTube चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
930
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
तो इस टाइप के जो होस पाइप्स होते हैं उनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है Centrifugal Pump में। इस टाइप के होस पाइप्स पंप की केसिंग से कनेक्ट होते हैं, जिनका एक एंड जो है पंप की केसिंग में फिट होगा और दूसरा एंड जो है वो स्टफिंग बॉक्स में फिट होता है। स्टफिंग बॉक्स में एक पोर्ट बना होता है, ठीक वहाँ पर जहाँ पर आपकी मैकेनिकल सील लगी होती है या फिर ग्लैंड रोप्स, ग्लैंड पैकिंग्स लगी होती है। अब बात करते हैं हम इसके फंक्शन की, तो इसका मेन काम क्या होता है। तो देखिए, ये दोनों साइड लगा होता है पंप के, एक राइट साइड में लगा होगा अगर डबल बियरिंग्स वाली पंप है, सिंगल बियरिंग्स वाली पंप है तो एक सिंगल भी लगा होता है। तो देखिए, इसका मेन फंक्शन ये है कि इम्पेलर और आपका स्टफिंग बॉक्स के बीच में जो क्लियरेंस है उस पर क्या लगा होता है, ग्लैंड पैकिंग्स लगी होती है या फिर मैकेनिकल सील लगा होता है। तो वहाँ पर हीट जनरेट होता है क्योंकि पंप जो है बहुत हाई आरपीएम में घूमते हैं, है ना। तो शाफ्ट के ऊपर में आपका ग्लैंड पैकिंग्स टाइटली फिट होता है ताकि लीकेज ना हो। जब पंप का शाफ्ट रोटेट होता है तो वहाँ पर क्या होता है, जहाँ पे ग्लैंड पैकिंग्स है वहाँ पे हाई हीट जनरेट होता है, क्योंकि हाई आरपीएम में जो आपका शाफ्ट है पंप्स का वो रोटेट करता है, तो उस वहाँ पर कूलिंग की ज़रूरत होती है। तो ये जो वाटर होता है इसका पहला फंक्शन ये है इस hose pipe का कि ये वहाँ पर वाटर कूलिंग के लिए प्रोवाइड कराता है। और अगर हम इसके दूसरे फंक्शन की बात करें तो देखिए, जिस तरह से ग्लैंड पैकिंग का काम होता है लीकेज प्रूफ सीलिंग प्रोवाइड करना, है ना, तो ये उसमें भी मदद करता है। जैसे कि मान लीजिए ग्लैंड रोप, ग्लैंड पैकिंग आपका लगा हुआ है, है ना, शाफ्ट रोटेट कर रहा है, अगर कहीं पर हल्का सा गैप बनता है तो वहाँ पर अगर पाइप, hose pipe से वाटर वहाँ पे कंटिन्यू आ रहा है तो यानी कि एक लेयर वो भी बना देता है जिससे कि बाहर का एयर जो है वो अंदर ना जाए, यानी कि ये भी सीलिंग में मदद करता है, ग्लैंड पैकिंग्स के फंक्शन में मदद करता है, जिसकी वजह से पंप जो है वो आपका एयर नहीं लेता है। और ये हो गया इसका दूसरा मेन फंक्शन। तो इस hose pipe का दो मेन फंक्शन है, पहला फंक्शन है कूलिंग करना और दूसरा फंक्शन है सीलिंग में मदद करना, लीक प्रूफ सील वहां पे प्रोवाइड करना। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।